Hi everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे और अगर नहीं हो तो हो जाइए। फाइनली आज आप सबका इंतज़ार ख़त्म हो ही जाएगा, क्योंकि आज विंग और वांगजी एक दूसरे से पहली बार मिलने वाले हैं। और कैसे वो एक दूसरे से पहली बार मिलकर ही कैसे ये दोनों एक दूसरे को गलत समझने लगेंगे, ये सब देखकर आप सबको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। इसीलिए वीडियो को स्किप ना करें और चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि वांगजी जो कि अपना सामान अनपैक कर रहा था और उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कौन से कबर्ट में अपना सामान रखे, तो वो कंफ्यूज हो गया था। अब वो आराम से अपने बेड पर बैठ जाता है, ये सोचकर कि उसके रूममेट को आने दो, फिर ही वो दोनों डिसाइड करेंगे आपस में कि कौन सा बेड उसे चाहिए और कौन सा वांगजी को चाहिए, कौन सा कवर्ट उसे चाहिए और कौन सा वांगजी को चाहिए। वैसे वांगजी ने उसका नाम तो सुना था अपने अंकल के मुंह से, पर अभी इस टाइम उसे याद नहीं है क्योंकि उसने सिर्फ जियांग फैमिली नाम पर ज़्यादा ध्यान दिया था और इसीलिए उसे जियांग नाम ही याद है। सीधे शब्दों में कहूँ तो उसे नहीं पता कि उसके रूम में कौन आने वाला है। उसे बस इतना पता है कि हाँ, जो भी आ रहा है वो जियांग फैमिली से है, बस उसे इतना पता है। सीधे शब्दों में वांगजी को उसके रूममेट का नाम नहीं पता। ठीक है, अब चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं वहाँ से जहाँ से हमने स्टोरी को छोड़ा था। वांगजी बैठ चुका था अपने बेड पर, वीइंग का इंतज़ार कर रहा था। उसने अपने पूरे के पूरे बेड पर जो है कपड़े गिरा रखे थे, मतलब गिरा नहीं रखे थे, रख रखे थे, सबके सब फोल्ड हुए थे अच्छे से और आराम से उसने रख रखे थे और वो एक कोने पे जाकर के बैठ गया था। अब वो कोने पे बैठ के क्या कर रहा है ये तो आपको पता ही है, इंतज़ार कर रहा है हमारे प्यारे से रूममेट का। अब दिखाया जाता है उसके रूममेट को, मेरा मतलब है वीइंग को। अभी अभी वो गाड़ी से उतरा है, उसके साथ जियांग चैंग भी है। मेरा मतलब है पूरी की पूरी फैमिली वीइंग और जियांग चैंग को छोड़ने के लिए आई हुई है। अब सबके सब गाड़ी से उतरते हैं और फिर वार्डन से बात करते हैं और वार्डन उन्हें बताती है कि कौन सा रूम है। जियांग चैंग का रूम है 105। अब सबके सब 105 रूम की तरफ बढ़ने लगते हैं। जैसे ही वो रूम में घुसते हैं उन्हें एक प्यारा सा लड़का सामने खड़ा हुआ दिखाई देता है। अब विंग, जियांग चैंग और उसकी पूरी की पूरी फैमिली अंदर घुस जाती है रूम में और वो लड़का जो है सबको पो करता है और फिर बताता है कि मैं जियांग चैंग का रूममेट हूँ, मेरा नाम है वेनिंग। अब जियांग चैंग भी अपने रूममेट को देखता है, फिर बोलता है, मोम आपको नहीं लगता ये कुछ ज़्यादा ही शरीफ है? उसकी मोम बोलती है, चुप कर जियांग चैंग, तो इसको ज़्यादा परेशान मत करना। जियांग चैंग बोलता है, ठीक है ठीक है, नहीं करूँगा, वैसे भी मुझे शरीफ लोगों को परेशान करके मज़ा नहीं आता। वेइंग बोलता है, अच्छा झूठ बोल रहा है तू, तो दिन भर मुझे परेशान करता रहता है। जियांग चैंग बोलता है, तो तू शरीफ कहाँ है? वेइंग बोलता है, अच्छा मैं शरीफ नहीं हूँ। तभी यू बोलती है, अरे तुम दोनों यहीं पर लड़ने मत बैठ जाना, चलो जियांग चैंग तो मुझे अपना बैग, मैं तुम्हारा सारा सामान तुम्हारे कबर्ट में लगा देती हूँ, ठीक है, और तुम्हें बता दूंगी कि क्या चीज़ कहाँ पर रखी है, कभी फिर ढूंढते रह जाओ।
जियांग चेंग बोलता है, मोम आप कितनी अच्छी है ना, मेरे बारे में कितना सोचती हैं। यू बोलती है, चुप कर, काश थोड़े से वींग के गुण तुझ में आए होते तो मुझे इतना परेशान नहीं होना पड़ता। हम्म। चैंग बोलता है, मोम आप हर टाइम वींग की साइड क्यों लेती रहती हैं, मैं भी तो आपका बेटा हूँ, आप ये भूल जाती हैं क्या? यू बोलती है, बस भी कर अब, चल अपना बैग दे मुझे। अब जियांग चेंग दे देता है। अब यू जो है वो चैंग का सामान लगाने लगती है। दूसरी तरफ हमारे वांगजी को दिखाया जाता है जो कि अपने रूम में बैठा हुआ है। अब वांगजी के रूम का दरवाज़ा खुलता है। जैसे ही वांगजी देखता है तो वहाँ से हुएसैंग चलते हुए आ रहा था। हुएसैंग कुछ खा रहा था। अब वांगजी हुएसैंग को देखकर बोलता है, तुम्हें कैसे पता चला मेरे रूम का? हुएसैंग बोलता है, वो मुझे वार्डन ने बताया। वांगजी बोलता है, पहले पूरा खा लो फिर बोलना, नहीं तो मुंह से निकल जाएगा। हुएसैंग बोलता है, हम्म ठीक है। अब थोड़ी देर बाद हुएसैंग अपना मुंह खाली करता है फिर बोलता है, अरे यार तेरा रूम तो कितना अच्छा है। वांगजी बोलता है, हाँ अच्छा है। तो कौन से रूम में रहता है? हुएसैंग बोलता है, मेरा मेरा तो यहीं पे है, पास में दो तीन रूम छोड़कर। वांगजी बोलता है, नंबर बताना, मुझे कभी आना होगा तो। हुएसैंग बोलता है, यार मेरे रूम में मत आइयो, मेरे रूम में ना एक शैतान रहता है। वांगजी बोलता है, क्या? हुएसैंग बोलता है, हाँ तुझे नहीं पता, मेरे रूम में एक शुयांग नाम का लड़का रहता है, वो बहुत ज़्यादा शरारत करता है, हर टाइम मुझे छेड़ता रहता है यार, जैसे कि मैं कोई लड़की हूँ। वांगजी हंसने लगता है इस बात को सुन करके और फिर बोलता है, तेरे साथ तो यही होना चाहिए, तू हर टाइम मुझे छेड़ता था, अब तेरे रूम में रहकर हर टाइम तो कोई तुझे छेड़ेगा, तब तुझे पता चलेगा कि परेशान होना किसे कहते हैं। हुएसैंग बोलता है, नहीं नहीं मैं परेशान नहीं होता इन सब चीज़ों से, मुझे तो बल्कि मज़ा आता है, मैं तो कभी कभी इसी का ही साथ देने लगता हूँ। वांगजी बोलता है, हम्म तो आखिरकार तुझे तेरे जैसा ही रूममेट मिल गया। हुएसैंग बोलता है, हाँ वैसे तेरे रूममेट कैसा है? वांगजी बोलता है, पता नहीं, अंकल ने कहा था कि वो ज़्यादा बातें नहीं करता, चुपचाप रहता है, और मुझे बोला था कि मैं अपने काम से काम रखूं और वो अपने काम से काम रखेगा। तो हुएसैंग बोलता है, मतलब वो भी तेरे की तरह बोरिंग है। वांगजी बोलता है, मैं बोरिंग हूँ? हुएसैंग बोलता है, हाँ बहुत ज़्यादा। ओ अब हुएसैंग जो है वो वांगजी के बेड पर आकर लेट जाता है, जिस वजह से वांगजी के कुछ कपड़े नीचे गिर जाते हैं और वांगजी देख करके हुएसैंग को घूरने लगता है। हुएसैंग बोलता है, अरे यार घूर मत प्लीज़, मैं उठा के रख देता हूँ ना। अब हुएसैंग उठ जाता है और वांगजी के कपड़ों को उठा करके दूसरे बेड पे रख देता है, मतलब कि जो बेड खाली था उस पर रख देता है। ये देखकर वांगजी बोलता है, तुझे पता भी है मेरी पैकिंग मेरे भाई ने करवाई थी, कितने प्यार से उन्होंने मेरे कपड़े फोल्ड किए थे और तूने गिरा कर सारे ख़राब कर दिए, मुझे फिर से फोल्ड करने पड़ेंगे। अब हुएसैंग ये सुन करके दोबारा से बेड पे लेट जाता है और और कपड़े नीचे गिर जाते हैं। अब हुएसैंग फिर से वांगजी की तरफ देखने लगता है। वांगजी जो कि पहले से ही हुएसैंग को घूरे जा रहा था, अब हुएसैंग फिर से बोलता है, अरे सॉरी भाई, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, तो घूरना बंद करना, मुझे डर लग रहा है तेरे से, मैं उठा के रख देता हूँ ना। हुएसैंग फिर से उठाता है, दूसरे बेड पे रख देता है। अब कुछ कपड़े इस बेड पे रखे हुए थे, कुछ कपड़े उस बेड पे रखे हुए थे। अब हुएसैंग फिर से लेट जाता है और फिर बोलता है, कोई बात नहीं, मैं फिर से फोल्ड करवा दूंगा तेरे साथ मिल करके, ठीक है। अब वांगजी शांत हो जाता है और बैठ जाता है हुएसैंग के पास। अब हुएसैंग बोलता है, यार मैं तो थक गया हूँ, तुझे पता है मेरा रूममेट मुझे सुबह रोज़ रनिंग के लिए लेके जाता है, मैं बहुत ज़्यादा थक जाता हूँ। अब वांगजी फिर से बोलता है, हम्म। अब हुएसैंग बोलता है, अरे एक बात तो मैं तुझे बताना भूल ही गया, तुझे पता है यहाँ पर।
दो दिन पहले मेरा किसी से झगड़ा हो गया था। वांगजी बोलता किससे? हुएसैंग बोलता वो वैन रूहान के बच्चे थे वो, वैन चाओ और वैन जुलियो, बहुत बुरे हैं वो, वो तो मुझे मारने ही वाले थे जान से, पर मेरे रूममेट ने मुझे बचा लिया। तुझे पता है वो बॉक्सिंग करता है, एकदम ऐसे ढिशुम ढिशुम ऐसे मार रहा था वो उन सबको। वांगजी बोलता है क्या? हुएसैंग बोलता है तू चौंक क्यों गया? अरे एक मिनट, तूने मुझे बताया था कि तेरा एक ऑनलाइन फ्रेंड है, तुम दो महीनों से बातें कर रहे हो है ना? तुम्हारे भाई ने बनवाया था वो तुम्हारा फ्रेंड, उसे भी बॉक्सिंग आती है है ना? उसने तुझे बताया था और तूने मुझे बताया था। वाह यार, मतलब क्या पता वो कहीं शुएंग ही ना हो, पर मैंने आज तक शुएंग को फ़ोन में लगा हुआ नहीं देखा। वो हर टाइम बॉक्सिंग करता है और एक्सरसाइज करता है बहुत ज़्यादा, पढ़ाई करता है और मस्ती करता है। फ़ोन तो वो इतना ज़्यादा चलाता नहीं है, मुझे नहीं लगता कि वो तेरा फ्रेंड होगा। कौन होगा फिर वो? क्या पता वो भी यहीं पे रहता हो। तुझे पता है उसका नाम क्या है? वांगजी बोलता है नहीं, हम दोनों ने एक दूसरे से नाम नहीं पूछा। हम दोनों एक दूसरे को अपने बारे में बताते ज़रूर हैं, पर कभी खुद से कुछ नहीं पूछते। जो उसे मुझे बताना होता है वो बता देता है और जो मुझे उसे बताना होता है मैं भी बता देता हूँ। हम अच्छे फ्रेंड हैं पर हमें एक दूसरे का नाम नहीं पता। हुएसैंग बोलता है वाह यार, मतलब कि तेरा फ्रेंड है दो महीने से, तू उससे रोज़ बातें करता है, वो तेरे से अपनी हर बात शेयर करता है, तू भी उससे अपनी हर बात शेयर करता है, बस नाम को छोड़कर। तुम दोनों का सही है यार, मैं भी एक ऐसा ही फ्रेंड बनाऊंगा जिससे मैं उसका नाम नहीं पूछूंगा कभी। ये सुनकर के वांगजी बोलता है तू पागल है एक नंबर का। हुएसैंग बोलता है अच्छा चल एक काम करता हूँ, मैं तुझे मेरे रूममेट से मिलवाता हूँ, ठीक है? और फिर तू उससे बात करके देखियो, क्या पता तुम दोनों एक दूसरे को सच में जानते हो, क्या पता वो वही हो तेरा ऑनलाइन फ्रेंड। वांगजी बोलता है मुझे नहीं जाना। हुएसैंग बोलता है क्यों नहीं जाना, मैं लेकर जाऊंगा तुझे। अब हुएसैंग वांगजी को उठा देता है बेड से, जिस वजह से वांगजी के कपड़े गिर जाते हैं। हुएसैंग वांगजी को पकड़कर खींचने लगता है। अब वांगजी बोलता है मेरे कपड़े गिर गए हैं, मुझे उन्हें उठाने दो। हुएसैंग बोलता है नहीं, बाद में उठा लेंगे आकर, और फिर मैं भी तेरी हेल्प कर दूंगा। वांगजी बोलता है पक्का? हुएसैंग बोलता है हाँ पक्का। अब हुएसैंग वांगजी को पकड़कर खींचने लगता है बाहर की तरफ और बोलता जा रहा था तू भी ना एकदम लड़कियों की तरह नखरे करता है। वांगजी बोलता है मैं ऐसा कुछ नहीं करता। हुएसैंग बोलता है करता क्यों नहीं है, मेरे रूममेट से मिलने में भी तू कैसे नखरे दिखा रहा है। वांगजी बोलता है चल रहा हूँ ना मैं। हुएसैंग बोलता है हाँ वो तो मैं लेकर जा रहा हूँ तुझे। अब जैसे ही हुएसैंग और वांगजी रूम से निकलते हैं तभी दूसरी तरफ से वीइंग अपनी पूरी फैमिली को लेकर के रूम में चला जाता है। मतलब कि वांगजी रूम से निकला और वीइंग रूम में गया। अब जैसे वीइंग रूम में जाता है तो रूम की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी थी। कुछ कपड़े इस बेड पे थे, कुछ कपड़े उस बेड पे थे और कुछ कपड़े नीचे पड़े हुए थे। ये देख करके सबकी आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं और चैंग वो तो बहुत ज़ोर ज़ोर से ताली बजा बजा कर हंसने लगता है और फिर बोलता है मुझे लगता है कि वीइंग का रूममेट मुझसे भी ज़्यादा पागल है, देखो तो उसने अपने कपड़े कैसे फैला रखे हैं, अपने रूम का ये हाल तो कभी मैं भी नहीं करता मोम, देख लीजिए अब बेचारा वीइंग पता नहीं कैसे रहेगा इसके साथ। अब वीइंग बोलता है हे भगवान मोम, रूम की हालत देखी है आपने, मैं अभी वार्डन को बुलाता हूँ, मैं उसकी शिकायत करता हूँ। उसकी मॉम बोलती है अरे नहीं, ये क्या पता उसे गलती से गिर गए हो और वो जल्दी में हो, उसने उठाए ना हो। वीइंग बोलता है मुझे नहीं पता, पर देखिए तो उसने क्या हाल कर रखा है रूम का, वो सारे कपड़े एक बेड पर भी तो रख सकता था ना, उसने तो पूरे रूम पर ही कब्जा कर लिया आते ही, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, कितना बुरा लड़का है वो। तभी जो है दरवाजे पे कोई नॉक करता है, दरवाज़ा खुला हुआ था, सबके सब पीछे मुड़कर देखते हैं। दरवाजे पर हुएसैंग खड़ा हुआ था। अब जैसे ही वीइंग हुएसैंग को देखता है तो बोलता है क्या तुम मेरे रूममेट हो? हुएसैंग बोलता है मैं? अरे नहीं नहीं, मैं नहीं हूँ, मेरी इतनी अच्छी किस्मत कहाँ है कि मुझे इतना अच्छा रूममेट मिले। ये सुनकर वीइंग घूरने लगता है हुएसैंग को और ये सब देखकर चैंग और ज़्यादा ज़ोर से हंसने लगता है और फिर बोलता है वाह यार, ये लड़का तुझसे सीधा सीधा फ्लर्ट कर रहा है, मतलब कितना मस्त है ना ये लड़का, तुझे तो इससे फ्रेंडशिप कर लेनी चाहिए। अब वीइंग चैंग की तरफ घूरने लगता है और यू जो है वो चैंग को चुप करवाती है और फिर बोलती है तुम तो यहाँ पर नहीं रहते हो, तो वो लड़का कहाँ है जो वीइंग का रूममेट है? अब हुएसैंग बोलता है उसके बड़े भाई उसे मिलने आए हैं, वो नीचे है। वीइंग बोलता है हम्म, तो इसका मतलब वो अभी अभी आया है। हुएसैंग बोलता है नहीं, वो तो सुबह ही आ चुका था। वीइंग बोलता है अच्छा वो सुबह आ चुका था और उसका भाई अभी तक गया नहीं है यहाँ से। हुएसैंग बोलता है नहीं, उसका भाई उसे छोड़ने नहीं आया था, उसके अंकल उसे छोड़ने आए थे, उसका भाई तो अभी उसे मिलने आया है। ये सुनकर जियांग चैंग बोलता है अच्छा मिलने आया है, मतलब उसके भाई का उसके बिना मन नहीं लगा जो इतनी जल्दी उसे मिलने आ गया। वाह यार कितना अच्छा भाई है उसका। ये सुनकर हुएसैंग बोलता है नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, दरअसल वो अपना कुछ सामान घर पर ही भूल गया था जिसे अब उसके भाई उसे देने के लिए आए हैं। ये सुनकर सबके सब हूँ करते हैं। अब हुएसैंग उसका फ़ोन बचाता है और वो चला जाता है। अब यू जो है वो वीइंग को बोलती है वीइंग लाओ दो मुझे अपना बैग, मैं तुम्हारे कपड़े भी लगा देती हूँ। वीइंग बोलता है नहीं मोम, मैं खुद से लगा लूँगा। यू बोलती है मैं किस लिए आई हूँ, तुम दोनों की मदद करने तो आई थी ना, अब तो मुझे बैग। वीइंग बोलता है नहीं मोम, आपको पता है ना मुझे अपना काम खुद से करना पसंद है। यू बोलते हैं हाँ हाँ मैं तो भूल गई थी, मेरा आदर्श बेटा कितना अच्छा है, ठीक है बेटा लगा लेना। अब वीइंग बोलता है मोम शाम होने वाली है, आपको अंधेरा होने से पहले जाना चाहिए। उसकी मोम बोलती है नहीं वीइंग, मैं तुम्हारी सफाई में मदद कर देती हूँ, रूम थोड़ा गंदा है। वीइंग बोलता है मोम मैं कर लूँगा, आप जाइए। यू बोलती है ठीक है मैं एक बार रूम देख लेती हूँ घूमकर, फिर मैं चली जाऊँगी। अब यू जो है पूरे रूम के चक्कर लगाती है, हर चीज़ देखती है जा कर के और फिर बोलते हैं तुम्हारा रूम तो काफ़ी अच्छा है, चैंग से तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। ठीक है बेटा मैं चलती हूँ अब। अब सबके सब घर जाने लगते हैं और सबके सब वीइंग को यही बोल रहे थे कि खाना खाना मत भूलना, इतना काम मत करना कि थक जाओ, अच्छे से सोना है, नींद पूरी लेनी है, अपना ख्याल रखना है। सबके सब वीइंग को ही बोले जा रहे थे। ये सुन करके चैंग अपना मुंह फुला लेता है और फिर बोलता है सबके सब वीइंग से ही प्यार करते हैं, मुझसे कोई प्यार नहीं करता।
मुझे कोई नहीं बोल रहा कि खाना टाइम पे खा लेना, अपना ख्याल रखना। अब सबके सब चैंग की तरफ देखते हैं और फिर चैंग के पास जाते हैं और फिर बोलते हैं, चैंग अपना ख्याल रखना, शरारत कम करना, किसी को परेशान मत करना, तुम्हारी शिकायत नहीं आनी चाहिए, रात में जल्दी सो जाना है, भूतों की तरह पूरे हॉस्टल के चक्कर नहीं लगाने हैं। ये सुनकर के चैंग बोलता है, नहीं नहीं आप, आप सब बस विंग को ही बोल लीजिए, मुझे मत बोलिए, मैं तो अपना ख्याल रख सकता हूँ, है ना। अब ये सुन करके सब हंसने लगते हैं। अब बस सब चले जाते हैं। अब चैंग भी विंग को बोलता है, ठीक है अब करो सफाई आराम से, मेरा रूम तो साफ़ है, मेरे रूममेट ने पहले ही साफ़ कर दिया। ये बोल कर चैंग जाने लगता है। विंग चैंग को रोकता है, चैंग। अब चैंग रुक जाता है और फिर बोलता है, अब मुझे ये मत कहना कि मैं तुम्हारी सफाई में मदद कर दूं, जब मॉम तुम्हारी हेल्प कर रही थी ना तब तो तुमने मना कर दिया, अब मुझे मत कहना कि मैं मदद कर दूं, मैं नहीं करने वाला। ये बोल करके चैंग जीप दिखाता है और फिर भाग जाता है। विंग ये देखकर हंसने लगता है और फिर बोलता है, ये चैंग नहीं सुधरेगा सच में, मैं तो उसे बोला था कि अपना सूप लेते जाओ जो दीदी ने मुझे बना कर दिया था, चैंग का भी मेरे पास ही था, अब चैंग तो बिना लिए चला गया, बाद में आएगा मेरे पास तब मैं नहीं दूंगा। हम्म, ये बोल करके विंग अब अपने बैग को अनपैक करने लगता है और फिर बोलता है, नहीं नहीं मैं अभी अपने कपड़ों को नहीं निकालता हूँ, पहले यहाँ पर उस लड़के के पड़े हुए हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हम दोनों के मिक्स हो जाएं। ठीक है फिर ये मैं बाद में कर लूँगा। अब विंग उठ करके वो कपड़े उठाता है जो कि नीचे पड़े हुए थे, हुएसेंग ने गिरा दिए थे। अब विंग वांगजी के उन कपड़ों को उठाकर उसके बेड पर रख देता है और फिर बोलता है, ठीक है उस लड़के के आने से पहले मैं पूरे रूम की सफाई कर लेता हूँ, फिर मैं उसे पूछ लूँगा कि उसे कौन सा कबर्ड चाहिए और कौन सा बेड चाहिए। अब जो है विंग सफाई में लग जाता है। ऐसे ही शाम हो जाती है, छः बज जाते हैं। विंग को सफाई करते करते दो घंटे हो जाते हैं और विंग ने ना पूरा का पूरा रूम चमका दिया था एकदम शीशे की तरह। दरअसल यहाँ पर ना विंग को भी वांगजी की तरह सफाई पसंद है, इसीलिए विंग ने एक एक कोना बिल्कुल चमका दिया है। अब विंग सारा का सारा कूड़ा उठाकर बाहर फेंकने के लिए जाने लगता है। अब विंग जाकर दरवाज़ा खोलने ही वाला था, तभी दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है और दरवाजे पर साक्षात वांगजी खड़ा हुआ था। वांगजी के हाथ में भी कुछ था और विंग के हाथ में कूड़ा था। अब जैसे ही वांगजी और विंग एक दूसरे को देखते हैं तो देखते ही रह जाते हैं, जैसे कि आज उन्होंने कोई हीरा देख लिया हो। वो दोनों एक दूसरे को देख ही रहे थे कि तभी पीछे से कुछ लड़के आकर के वांगजी को धक्का दे देते हैं, जिस वजह से वांगजी का बैलेंस बिगड़ जाता है और उसके हाथ में जो सामान था वो गिर जाता है। वांगजी भी गिरने ही वाला होता है, तभी विंग एक हाथ से वांगजी को पकड़ लेता है और फिर वांगजी को सीधा खड़ा करता है और फिर वांगजी से पूछता है, क्या तुम ठीक हो? वांगजी कुछ बोल नहीं पा रहा था, उसकी तो धड़कन एकदम से रुकी गई थी। वांगजी एकदम चुपचाप सा खड़ा हुआ था। अब विंग उन लड़कों के पास जाता है और फिर बोलता है, तुम दोनों देखकर नहीं चल सकते, तुम्हारी वजह से ये गिर जाता, इसे चोट लग जाती तो। अब वो लड़के बोलते हैं, हमारी इसमें कोई गलती नहीं है, वो लड़का बीच में खड़ा हुआ था, हम दोनों तो आराम से चलकर जा रहे थे, और वही बीच में आ गया, उसे धक्का लग गया, अब इसमें हमारी क्या गलती है? वीइंग बोलता है, ओह इसमें तुम्हारी क्या गलती है, मैंने साफ साफ देखा था तुम दोनों की ही गलती है, तुम दोनों को देखना चाहिए था कि कोई बीच में खड़ा हुआ है, तो तुम दोनों को संभल कर चलना चाहिए था, तुम्हारी वजह से उसे चोट लग जाती। वो दोनों लड़के बोलते हैं, लग जाती तो हम क्या करें। हाँ वीइंग बोलता है, मुझे लगता है तुम दोनों को माफ़ी मांग लेनी चाहिए उससे। अब वांगची लड़ाई को बढ़ता हुआ देखता है और फिर आके आता है और फिर बोलता है, देखो तुम तीनों को लड़ना नहीं चाहिए यहाँ पर, आज हमारा पहला दिन है और तुम तीनों मेरी वजह से लड़ रहे हो, देखो मुझे चोट नहीं लगी है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अब वो दोनों लड़के बोलते हैं, हाँ फट्टू कहीं का, ऐसा बोल करके वो दोनों लड़के चले जाते हैं। वीइंग भी वांगची को देखता है और फिर बोलता है डरपोक, और वीइंग भी चला जाता है अपना कूड़ा लेकर के। और वांगची बेचारा वहीं खड़ा रह जाता है, उसे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था ये सब हो क्या रहा है। अब वांगची वो रूम में चला जाता है और जैसे ही वांगची रूम में जाता है तो देखता है कि पूरा का पूरा रूम कैसे चमक रहा है। वांगची को बहुत अच्छा लगता है पूरा रूम देखकर। अब वांगची सोचता है रूम तो बहुत गंदा था, इसका मतलब ये पूरा रूम उसने साफ़ किया है। हे भगवान, मैंने उसकी हेल्प नहीं की, उल्टा मेरे कपड़े तो नीचे पड़े हुए थे बहुत बुरी तरह से, वो पता नहीं क्या सोच रहा होगा मेरे बारे में। वांगजी ये सब कुछ सोच ही रहा था तभी वीइंग फिर से रूम में आ जाता है। वांगजी वीइंग को देखकर कुछ बोलने ही वाला होता है तभी वीइंग फिर से रूम से बाहर चला जाता है और वो बॉक्स उठाकर लाता है जो वांगजी के हाथों से गिर गया था और फिर ला कर बेड पर रख देता है और फिर बोलता है तुम इसे तो भूल ही गए थे। वांगजी उस बॉक्स की तरफ देखता है और फिर वीइंग को थैंक यू बोलता है। वीइंग बोलता है कोई बात नहीं, मुझे नहीं पता था कि तुम इतने लापरवाह होगे। अब वांगजी फिर से चुप हो जाता है। अब वीइंग वांगजी को बोलता है वैसे मुझे जानना था कि तुम्हें इनमें से कौन सा बेड चाहिए और कौन सा कबर्ड चाहिए, मुझे अपना सामान लगाना है, जल्दी मुझे बताओ। वांगजी कुछ नहीं बोलता, वो चुप ही खड़ा रहता है। वीइंग बोलता है मूर्ति की तरह खड़े ही रहोगे या फिर बताओगे भी, मुझे जल्दी बताओ तुम्हें कौन सी साइड का बेड चाहिए। वांगजी बोलता है राइट वाला ठीक है। वीइंग बोलता है हम्म अच्छी बात है, मुझे वैसे भी लेफ्ट वाला ही चाहिए था। अब वीइंग वांगजी को बोलता है ठीक है, अपने कपड़े मेरे बेड से हटा लो। अब वांगजी उन्हें हटाने लगता है आराम से। वांगजी बेचारा अभी से वीइंग के इशारों पर नाचने लगा है, आगे पता नहीं क्या होगा इसका। अब वीइंग वांगची को बोलता है वैसे तुमने ये सब पहले क्यों नहीं किया, मेरे आने से पहले तुम ये सब कर सकते थे ना। वांगची बोलता है मुझे तुम्हारा इंतज़ार था, मैंने सोचा था कि तुम्हारे आने के बाद तुमसे पूछ लूँगा कि तुम्हें कौन से साइड का बेड चाहिए। वीइंग बोलता है हम्म मैंने भी ऐसा ही सोचा था, इसीलिए मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। वांगची बोलता है हम्म और तुमने तब तक सफाई कर ली। वीइंग बोलता है हाँ करनी पड़ी मुझे, इतना गंदा था रूम। वांगची बोलता है मैं करने वाला था पर मेरा दोस्त आ गया। वीइंग बोलता है ठीक है ठीक है। अब वांगची बोलता है मैं, मैं कुछ कहना चाहता हूँ। वीइंग बोलता है हाँ बोलो। तो ओके गाइज आज के लिए इतना ही। आपको स्टोरी कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक कर देना। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखना। Bye bye.